नमस्कार, मैं अशोक विश्वकर्मा hindi parakh में आपका स्वागत है। आज के विषय है यशपाल द्वारा रचित कहानी अभिशप्त। अभिशप्त एक ऐसे पाँच वर्षीय गरीब लड़के की कहानी है जो भूख के कारण वह अपने ही दूध पीते भाई को गला घोट कर मार डालता है। उसे लगता था कि उसके हिस्से का खाना माँ उसके छोटे भाई को खिला देती है। यशपाल एक ऐसे लेखक हुए जो भगत सिंह, सुखदेव, भगवती चरण बोहरा के साथ मिलकर आज़ादी की लड़ाई में भाग लिए। उन्हें 1932 में गिरफ्तार कर लिया गया। यशपाल जेल में रहते हुए ही कहानियाँ लिखने लगे। जेल से बाहर आने पर उन्होंने पिंजड़े की उड़ान के रूप में अपनी पहली कहानी संग्रह का प्रकाशन कराया। इसके बाद जानते हैं अभिशप्त कहानी के पात्र। अभिशप्त कहानी में स्वयं लेखक भी एक पात्र है। आत्मकथ्य शैली में लिखा हुआ है यह कहानी। शुक्ला जी, शुक्ला जी की पत्नी, शुक्ला जी के दो बच्चे लल्लू और सविता, ज्वाला, ज्वाला की पत्नी, ज्वाला के पाँच वर्षीय लड़का, तीन वर्ष की लड़की और ज्वाला का नवजात शिशु। अभिशप्त कहानी का सारांश। अमीनुद्दौला पार्क में प्रदर्शनी, मेला या जलसा प्रायः लगा रहता था। इस पार्क में इस जाड़े के मौसम में भी मेला लगा हुआ है। लेखक मेले की रौनक और तमाशे को देखने के लिए धक्का मुक्की नहीं खाना चाहता था, इसलिए वह अपने एक परिचित शुक्ला जी के दो मंजिले मकान के बरामदे से मेला देखने की इच्छा लिए वहां पहुंचा। शुक्ला जी का मकान पार्क के निकट ही था। शुक्ला जी बैठकबाज और हंसोड़ स्वभाव के थे और उनकी पत्नी मिलनसार स्वभाव की। दिन भर कारोबार के चिकचिक के बाद संध्या के समय दो दो घंटे लेखक वहां बैठा करता था। लेखक शुक्ला जी के दोनों छोटे बच्चे लल्लू और सविता के लिए लेमन ड्रॉप लेकर गया था। शुक्ला जी क्रिमिच की आराम कुर्सी पर पांव फैलाए बैठे थे। वे कुछ गंभीर मुद्रा में मेले के भीड़ की ओर देखते रहे और फिर वे लेखक को एक घटना सुनाने लगे। पिछली रात खून हो गया है। खून किया किसने? लेखक ने पूछता है। तो शुक्ला जी कहते हैं, पाँच बरस के बच्चे ने। लेखक को आश्चर्य होता है और शुक्ला जी से पूछता है, यह सब कैसे हुआ? शुक्ला जी पूरा दास्तान सुनाने लगे। एक ज्वाला नाम का अहीर है, उसे पाँच वर्ष का एक लड़का और तीन वर्ष की एक लड़की है। वह झिल्ली ढोने का काम करता है। मुश्किल से वह कुछ पैसे कमाता है और उसकी पत्नी फतेहगंज में दाल दलने जाती है तो दो तीन आने और एक साथ सेर चुनी भूसी ले आती है। बड़ी मुश्किल से एक आध जून आधा पेट खाकर जिंदगी गुजर रही थी उनकी।
पिछले शनिवार को ज्वाला की पत्नी को एक और बच्चा हो गया। शुक्ला जी बता रहे थे, माँ के दूध तो अब उतरे जब उसके पेट में कुछ जाए। चुटकी भर आटा जो कुछ था माँ ने लोटे में घोल दिया, दो दो चुल्लू लड़के लड़की को दे दिया। बच्चे अभी मांग रहे थे, उन्हें डांट कर माँ कपड़े की बत्ती से वही घोल नन्हे बच्चे को भी पिलाने लगी। माँ की तबीयत ठीक नहीं थी, उठकर बम पुलिस तक गई। लौटकर आई तो देखी कि उसका पाँच वर्ष के लड़के ने उस नन्हे से बच्चे को गला घोट कर मार डाला। लड़के से पूछा गया तो उसने कहा कि अम्मा घोल हमें नहीं देती, नन्हे को पिला देती है, बड़ी भूख लगी थी। इसके बाद जानते हैं अभिशप्त कहानी के महत्वपूर्ण तथ्य। ये आपके परीक्षा के लिए विशेष उपयोगी है। अभिशप्त कहानी में अमीनुद्दौला पार्क का जिक्र है। इस पार्क में मेला या जलसा प्रायः लगा रहता था। इस कहानी में जालौन और फतेहपुर शहर का उल्लेख है। जालौन और फतेहपुर शहर का उल्लेख है। लेखक मेला अपने मित्र शुक्ला जी के घर से दिखा करता था। पाँच वर्ष के बालक ने अपने नवजात भाई की हत्या कर दी थी गला घोंटकर। लेखक ने उस पाँच वर्षीय बालक को अभिशप्त कहा है। लेखक संध्या के समय शुक्ला जी के यहाँ दो दो घंटे बैठकी किया करता था। शुक्ला जी के दो बच्चे थे, लल्लू और सबिता। अभिशप्त कहानी के अनुसार पाँच वर्ष के बालक द्वारा उसके छोटे भाई की हत्या का कारण उसकी भूख थी। यह पाँच वर्षीय बालक ज्वाला नामक अहीर का था। लेखक ने इस कहानी में ज्वाला की पत्नी के लिए अहिरन कहा है। इस कहानी में शुक्ला जी ने गौ माता और नारी की तुलना दूध के लिए की गई है। अहिरन माँ ने दूध न होने पर अपने बच्चे को आटे का घोल बनाकर पिलाई। अभिशप्त कहानी के अंत में लेखक पाप के कारण और फल के बीच संबंध के विषय में सोचते रह गए। सप्त कहानी का अंत लेखक के इस प्रश्न से होता है, जन्म से पाप करने के लिए मजबूर यह अभिशप्त क्या कभी पाप मुक्त हो सकेगा? इस कहानी में अभिशप्त उस पाँच वर्षीय बच्चे को कहा गया है। इसके बाद जानते हैं यशपाल का जीवन परिचय और उनकी रचनाएं। यशपाल का जन्म 3 दिसंबर सन 1903 को पंजाब के फिरोजपुर छावनी में हुआ। यशपाल की मृत्यु 26 दिसंबर 1976 को हुआ। सन 1921 में ही उन्होंने स्वदेशी आंदोलन में लाला लाजपत राय के साथ जमकर भाग लिया। उन्होंने पंजाब के राष्ट्रीय नेता लाला लाजपत राय द्वारा स्थापित लाहौर के नेशनल कॉलेज में दाखिला ले लिया।
यहाँ पर प्रसिद्ध क्रांतिकारी भगत सिंह, सुखदेव तथा राजगुरु के संपर्क में आए। वे जेल भी गए और वहाँ बरेली जेल में प्रकाशवती से विवाह किया। यशपाल मार्क्सवादी विचारधारा से प्रेरित रहे हैं, इसलिए उनकी रचनाओं पर मार्क्सवाद का प्रभाव है। सिंहावलोकन नाम से यशपाल ने अपनी आत्मकथा लिखी। यशपाल ने विप्लव नामक पत्रिका का भी संपादन किया। इनका कहानी संग्रह है तर्क का तूफान, भस्मावृत, धर्म युद्ध, ज्ञानदान, फूलों का कुर्ता, पिंजरे की उड़ान, तुमने क्यों कहा मैं सुंदर हूँ, चिंगारी, वादुलिया। इनके उपन्यास हैं दादा कामरेड, देशद्रोही, पार्टी कामरेड, अमिता, मनुष्य के रूप, झूठा सच, बारह घंटे, दिव्या, अमिता। इनके निबंध संग्रह है चक्कर क्लब, न्याय का संघर्ष, बात बात में, पत्र पत्रिका के दर्जनों लेख, यात्रा संस्मरण है राह बीती, लोहे की दीवार के दोनों ओर। इनके पुरस्कार है यशपाल के द्वारा रचित उपन्यास मेरी तेरी उसकी बात के लिए 1976 में उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उपन्यास है इनका मेरी तेरी उसकी बात के लिए 1976 में साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिलता है यशपाल को। पद्म भूषण का भी पुरस्कार मिलता है 1970 में। मंगला प्रसाद पारितोषिक से सम्मानित किया गया 1971 में। तो वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट कर बताएं। यदि चैनल पर पहली बार आए तो hindi parakh को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नो, नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके। वीडियो को लाइक और अपने साथियों के बीच शेयर करें। नमस्कार।